स्कूल में बच्चों की शिक्षा के साथ साथ उन्हें प्रैक्टिकल नॉलिज में ज्यादा मौका मिल सके इसके लिए केंद्र सरकार स्कूल में अटर टिंकरिंग लैब का निर्मान करा रही है हर्याना के जगाधरी में DPS स्कूल में बच्चों को इस लैब का फाइदा मिल रहा है सुमित जिंदल इस स्कूल के प्रधानाचार्य हैं इस योजना को लेकर उनकी क्याराय हैं आईए सुनते हैं A mission has started saying ATL The child gets the proper benefit of scientific approach in their minds So all our young brain, young children who are not getting those resources Now government is sponsoring all these, labs are being set So whatever the ideas children have it and they were not being utilized Now they are being tapped in the ATL labs इस लैब का बच्चों को भरपूर लाभ मिल रहा है नए प्रयोग करने के लिए उन्हें यहां मौका भी मिलता है और आईडिया भी शेयर करते हैं मेरे को बहुत फाइदे हुए मेरे को मैं जो भी पहले सोचता था वो कागजों पही रह जाता था पर अब इसके खुलने के बाद मैं जो भी सोचता हूँ मुझे सको बनाने के जगा मिल गई है मेरे को मदद चाहिए होती थी पर इंटरनेट तो काम करता नहीं है आपको बताईए पर अब मेरे को यहां पर ऐसे टीचर मिल गए है जो मुझे बताते है कि मैं क्या कर सकता हूँ मेरे को अपने वी यूज और आइडिया को प्रेजन करने के लिए प्लाटफर्म मिल गया है यह पर जो इसका बेसिक यूज है वो है रोबर्टिक्स हमें सेंसर्स की वोकिंग और हम किसी चीज़ किसी भी काम को आप्टमेटिक कैसे कर सकते हैं कम्प्यूटर प्रोग्रामिंग यह सब सीखने को मिलता है जो यह एटिया लब्स खुल रही है हमारे जो आइडिया जो व्यूज है वो अब फंक्शन में आ सकते हैं हम पहले सोचते थे कि यह दर्वाजा जैसे की डूर है अपने आप खुल जाता है कैसे होता है यह सब पर अगर हम स्कूल लेवल पर ही यह सब सीख रहे हैं स्कूलों में अटल टिंकरिंग लैब बनने से बच्चे अपने सपने को पूरा करने में जुटे हैं बच्चों के लिए सरकार की इस योजना को सराहा जा रहा है यह स्कूलों में अपने स्कूलों में अपने साथ यह सब दोद्षापिक